Hello everyone, today we will discuss the most important aspect of personality development, communicative skills. आपने अक्सर देखा होगा, सुना होगा, पाया होगा कि लोग अपनी COMMUNICATIVE SKILLS के कारण कैसे लोगों पे अपना प्रभाव छोड़ जाते हैं और सफलता को हासिल करते हैं। आपने अक्सर पाया होगा कि बहुत से लोग COMMUNICATIVE SKILLS की कमी के कारण ताउम्र पछताते रहते हैं और उनको ये एक पछतावा रह ही जाता है कि सही समय पर मैं अपनी सही बात नहीं रख पाया या मैं अपने जो बात दूसरों को समझाना चाहता था वो सही तरह से मैं संप्रेषित नहीं कर पाया। तो आज हम बहुत से ऐसे पॉइंट्स पर बात करेंगे जो COMMUNICATIVE SKILLS को डेवलप करने में हेल्पफुल होंगे। Yes, first important point is be conscious of your appearance. Appearance का बहुत बड़ा रोल रहता है हमारा COMMUNICATIVE SKILLS को डेवलप करने में। अपीयरेंस दो पहलुओं पे डिपेंड करती है। एक पहलू तो ये रहता है कि आपका ड्रेसिंग सेंस कैसा है, और आपने पाया होगा कि निश्चित ही यदि हमारा ड्रेसिंग सेंस अच्छा होता है तो हमारा अपीयरेंस में एक अलग सा कॉन्फिडेंस आता है। दूसरा है कि हमारे अपीयरेंस में, हमारी प्रस्तुति में तभी कॉन्फिडेंस आता है जब हम एक पॉजिटिव अप्रोच रखते हैं। तो जब भी एक हेल्दी कम्युनिकेशन के लिए आप जाएँ तो आपका ड्रेसिंग सेंस बहुत अच्छा होना चाहिए, समय और स्थिति के अनुरूप होना चाहिए, और दूसरी बात किसी तरह का भी नेगेटिव अप्रोच नहीं होना चाहिए। या second important point is control your emotions and moods. एक हेल्दी कम्युनिकेशन के लिए, एक हेल्दी डिस्कशन के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम इमोशंस और मूड्स पर कंट्रोल रखें। अक्सर आपने देखा होगा कि कई लोगों का एक हेल्दी कम्युनिकेशन, एक हेल्दी डिस्कशन फेल हो जाता है क्योंकि वो बात करते समय एक्सेसिव रोने लगते हैं या एक्सेसिव हंसने लगते हैं या एक एक्सेसिव एंगर लेके आते हैं। तो जब भी हम हेल्दी डिस्कशन के लिए जाएं, इस बात को हम ध्यान रखें कि हम बहुत ज़्यादा बात करते समय रोएं नहीं, या हम बात करते समय हंसें नहीं ज़्यादा, या हम किसी एंगर में ना आएँ। क्योंकि जब भी हम ऐसा करते हैं, जब हम एक्सेसिव एंगर में होते हैं, एक्सेसिव हंसने की स्थिति में होते हैं, एक्सेसिव रोने की स्थिति में होते हैं, तो हम कुछ बातें ऐसी कर जाते हैं जिससे हेल्दी कम्युनिकेशन तो नहीं हो पाता और ताउम्र एक पछतावा रहता है कि मुझे वो बात नहीं कहनी चाहिए थी। Yes, third important point is refrain from talking too much. हम बहुत ज़्यादा बातचीत करने से बचें एक हेल्दी डिस्कशन के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब भी हम बहुत ज़्यादा बोलते हैं तो निश्चित ही कोई ना कोई बात, कोई ना कोई स्टेटमेंट ऐसी कही जाती है जो दूसरों को सूट नहीं करती और वो हेल्दी डिस्कशन में एक बाधा बनती है। तो हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए जब भी हम बोल रहे हों कि कहीं मैं ज़्यादा तो नहीं बोल रही या ज़्यादा तो नहीं बातें कर रहा हूँ, तो तुरंत आपको अलर्ट आएगा अंदर से एक सबकॉन्शियस से कि नो, मुझे यहाँ पर रुक जाना चाहिए, और निश्चित ही आपको वहाँ रुक जाना चाहिए।
फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट है be a good listener. Gandhi ji ने कहा था कि एक अच्छे वक्ता से ज़्यादा अच्छा होता है एक अच्छा लिसनर होना। जब भी मैं आप एक अच्छे लिसनर होते हैं तो निश्चित ही दूसरे व्यक्ति के अंदर एक पॉजिटिव फीलिंग आती है। Yes, fifth important point is make people feel needed. एक हेल्दी कम्युनिकेशन में बहुत ज़रूरी है कि लोगों को हम ये एहसास कराएँ कि आपकी हमें आवश्यकता है। कभी हम ऑर्डर देने वाले सेंस को प्रयोग नहीं करें। ये एक हार्ड फैक्ट है कि कोई भी व्यक्ति नहीं चाहता कि कोई दूसरा व्यक्ति मुझे ऑर्डर वाले सेंस में बात करे, हमेशा एक प्लीजिंग टोन में बात करे और रिक्वेस्टिंग मोड में बात करें। आपको जब भी किसी को किसी तरह का भी काम कहना हो तो यस, आपसे ही ये काम हो पाएगा, आप ये कर पाएंगे, आप यदि वहाँ आएंगे तो हमें अच्छा लगेगा। मीन्स आप लोगों के ऐसा एहसास कराएं कि आपकी हमें आवश्यकता है। नेक्स्ट है कि one must try to radiate love and warmth while talking to others. दूसरों से जब भी बात करें तो एक लव और वार्मथ वाली फीलिंग ज़रूर आनी चाहिए। वो ये एहसास कराती है दूसरे को जो अपनेपन का एहसास होता है। जब भी हम बातचीत करने बैठे, निश्चित ही हम बातचीत जिनसे भी करेंगे वो अपने मित्र लोग होते हैं, अपने परिवार के लोग होते हैं। तो सबसे पहले आप कोई ना कोई रिलेशन, कोई ना कोई संबंध उससे जोड़ लें कि आप मेरी छोटी बहन है इसलिए मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आप मेरे भाई की तरह मैं इसलिए बात कर रहा हूँ, आप मेरे अंकल की तरह हैं, आप मेरे पापा की तरह हैं। जब भी हम कोई संबंध जोड़ लेते हैं तो निश्चित ही हमारी बातचीत में एक लव और वार्मथ की फीलिंग आती है जो हमारी कम्युनिकेशन को और अच्छा कर देती है।